हेलो जी नमस्कार कैसे आप ये देखके परिशान तो हो गयोंगे एक दम बाजार लगा दिया मैंने यहां पर बाजार तो लगे गए जब आप बिर्यानी बनाते हो तो बाजार लगता है और मैं बना रहा हूं सब्स बिर्यानी तो शुरुवात करते हैं अमियन फ्राइइन करने से ठीक है बिरिस्ता इसको बोलते हैं वो बना लेते हैं अमियन मेरे पास स्लाइस है इसको ब्राउन कर लेते हैं खोल देता हूं प्लेट में डाले चलिए बिरिस्ता के लिए प्यास खोल दिये तेल बिल्कुल गरम है और वो ज़रूरी है खोलना भी प्यास को बहुत ज़रूरी है तो खोल दिया है में और आप प्यास को डाल देगे लिए प्यास को करेंगे ब्राउन बिर्यानी बनाने का पहला स्टेप ब्राउन करके रखें उसके बाद सब्जियां घाटें तक चावल भी भी दो सकते हैं अब तो यहां पे हमने कुछ ब्रकार की सब्जियां है लेकिन जो कुछ यूनिक चीजें डालनी है विर्यानी वह लेना अपने मेथी और सुवा भाजी यह हमने जरूर लिए है चावल भी भिगो के रखा है प्यास को ब्राउन कर लेते हैं उसके बाद अगला कड़ यहां पतले वाले जो है वो थोड़े जल्दी ब्राउन हो जाएंगे तो पतले वालों की हिसाब से हम निकालेंगे ठीक है चल यह होगे अब परफेक्टली ब्राउन यह यहां निकाल लेंगे चल यह प्यास का काम हो गया आप तेल को अलग रख लेते हैं नेक्स टेप मेरा यह होगा कि हम सबजी तयार कर लेंगे फिर पानी तो बॉइल करके रखा फिर चावल तयार कर लेंगे सब्से तयार करने के लिए पहले अंडी में तेल है अचली जब हम बिर्यानी बनाते थे रहाईद्रपादी बिर्यानी और जिस प्यास में हम अप्यास करते थे तो सब्सेयों वाला जू बिर्यास वाला ने लेटे थे खुड़ा नय ले लूगा यह लिए दो काम होते हैं इसमें एक तो पुड़ा सा जल्दी यूनों पख जाता है अब खड़े मसाले मैं जरूर डालूँगा इसमें प्लेवर के लिए तो तोड़ के इलाइची डाल लेते हैं अब दाल लेंगे घरम तेल में नेक्स्टेप दो बड़ी लाइची पूड़ी सी छोटी लाइची यह भी तोड़के डाल दें या खोल के डाल दें इस तरह ताकि फटे नहीं बेसिक आइडिया यही है तेज पत्ता यह डालने बाधियन एक यह डालने स्टार फूल दाल चिनी लॉंग फोड़े से लॉंग डाल दें ठीक है ओल ब्लाक पेपर एक छोटा चमच जीरा एक छोटा चमच यहां पर कोई रीजेन को स्पेसिफाइड नहीं कर रहे हैं पर बेसिक जिसको मतलब सभी लोग जैसे बैंक पूट में बिर्यानी बल्क में बनानी हों तो क्या करें गया तो सिंपल यही फॉर्मुला यूज करते हैं और यू इस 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 तेस्टियस मैं कहता हूं यह जो बन रही है यह सबसे बैस है यह लिचिए प्यास ले लेते हैं गूंतें प्यास को ब्राउन करेंगे ठीक है मसाला बनाना पढ़िया बुनाई होगी यहां पे भी प्यास ब्राउन करना बहुत ज़रूबी है बिना ब्राउन कि यह आप नहीं यूज कर सकते हैं इसमें यह जरूर है कि मैंने मसाले खुले डाले हैं वह आप खाते वर्त निकाल लीजिए जब भी आएं मुह से निकाल लीजिए क्योंकि फ्लेवर बहुत बैतरी नाता है इसलिए मैं यह ऐसे ही मैंने डाल दिये अप्यास ब्राउन होने को आगे है नेक्स्टेप अद्रक लस्टन का पीस दालेंगे होना ही करेंगे एक बड़ा चमच ठीक है कि पूने में डालाना है क्योंकि मुझे अभी लग रहा है कि फोड़ा सा प्यास बाकी ब्राउन होने के लिए तो यह ब्राउन होते होते हम अद्रक लस्टन को ले लेगे अब अद्रक लस्टन को मिला लग से वापस दो मनिट तक भूनेंगे तमाटर डालेंगे अब ठीक है यह लिजिए तो हमने लग भग दो प्यास लिए बड़े वाले दो तमाटर लिए मसाला भूनेंगे अब तो हमाटर रूनेंगे अच्यलिए मसाला नहीं और साथ में नमक दादेंगे और यह उजिद लेंट टरेजिए करेज़ीश करते रहें अच्छे गिर्यानी में एक बड़ा बिसकस होता है आपको बताओं कि नमक का बैलेंस क्योंकि आप सबजी के इसाब से नमक डालते हैं फिर चावल जब डालते हैं वो बैलेंस चावल में नमक वह हुद इंपॉर्डन है तो इसलिए जब चावल का पानी आप डालेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि नमक कैसे टेस्ट करेंगे ये लिजिया धन्या पाउडर ये लिजिये लगभग देड बड़ा चम्मच लाल विर्च पाउडर दो छोटे चम्मच हल्दी ये लगभग आदे से थोड़ा जाधा डालना गरब मसाला एक छोटा चम्मच अब डालके इसको वापस भूनें गया और मैं क्या करूंगा ऐसे में मेरे पास कुछ सब्जियां कच्ची है वह यूज करनूगा आलू कच्चे हैं तो आलू पहरे डाल लेते हैं पकाईए इसको चे-सात मिनट तक ताकि आलू पक जाए आलू अगर आप नहीं पकाएंगे तो आलू पकेंगे नहीं मतलब इन में जब दम लगाएंगे आलू पकेंगे तक मैं काम करता हूँ प्रोड़ा सुआ भाजी जो है यह चौक कर लेते हैं कि आलू जब प्रेश्य पितता थर नी गया सीथम दम चूरैड़ यह जानानी तक पक जाएं तब अब पकाई यह जैसे मैंने बताया कि आलू डाले तो छे-ाठ मिनट पर मेनी मम पका लीजिए अब चे-ाठ मिनट आलू पकाने के बाद मैं बाकी कच्ची सब्सक्राइब डाल लूँगा गोभी यह जीजिए बीन्स प्रेंच बीन्स एक छोटी गोभी फ्रेंच बीन्स मेरे पास मटर भी कच्चे यह बी डाल लेते हैं इन सब को डालने के बाद फिर से पकाएंगे हम छे आठ मिनट तक यह जीजिए यह सब्सक्राइब डल गई फुड़ा सा पानी डाल लेता हूं मैं कि अग्यों कि यह जैसे में ठक लेते हैं और सब्सक्राइब को पकने देते और छे-ाठ मिनट तक चलिए चेक कर लेते हैं क्या स्थिती है एकदम पर्फेक्ट देखिए सब्सक्राइब पक भी गई है बीन्स पक गए है आलू चेक कर लेते हैं वाह आलू इदम बढ़िया तरीके से गल गया है यह देखिए आलू गल गया मतलब प्रॉब्लम सॉल्ट ग्रेवी हमें इतनी ही चाहिए थी जितनी हमें चाहिए यहां गाजर मेरे पास है क्योंकि गाजर बॉयल थी इसलिए मैं आप डाल रहा हूं ठीक है यह देखिए गा लेते हैं एक कप अब पेशक इंडक्शन फुड़ा धीमे कर लें क्या फटा फट मिक्सिंग करनी है अद्रक के लच्छे यह डाल लें एक इंच टुपड़ा अद्रक का लें और उसको काटें हरी मिर्चे लें तीन-चार इसके लच्छे काटें पुदीना यह डालें काफी साथी सारा पुदीना डालें धनिया दो तीन बड़े चम्मच सेम पुदीना के कम से कम 30-40 पत्र डालें और पनीर डालें अच्छा थोड़ा रोज वाटर थोड़ा खेवड़ा यह डालें साफ्रन आप बाद में डालेंगे और साथी साथ थोड़ा सा गरम मसाला वापस डालना है एक छोटा चम्मच इलाइची पाउडर आदा छोटा चम्मच और घी डालें दो छोटे चम्मच वाट प्रिस्ता यह डालें क्या मज़ेदार चीज बन रही है यहां बड़िया नीमू लेताओं मैं एक चोथाई बड़ा वाला नीमू है मेरे पास इसलिए एक चोथाई नीमू लेंगे और इसका जूस डालेंगे ये लीजिए बेसिक चीज तयार हो गई जिर्यानी की इसको अब हम साइड में रखते हैं पानी उबालते हैं केसर भी बूgan सा Soci सोख करते हैं गरंपानी और तयारी करते हैं। तो पानी की तयारी हमने कर लिए गरंपानी हमने पहले से त्यार करके रखाता है तो वह अब रहा है , पानी आमैएंक बढ़िया पूरी फ्लेम पर उबालिएगा जीरा डालें शाही जीरा है तो शाही जीरा डालें शाही जीरा नहीं तो रॉपल जीरा जरूर डालिएगा और इसके साथ नमग डालगा अब मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि नमक जो है मुख्या करना क्योंकि बहुत जरूरी है अगर नमक का बैलेंस यहां सही नहीं हुआ तो चावल में नमक नहीं है फिर फब्लम हो पानी चू की गरम है मेरे पास चावल अब यह भी आप पूछेंगे कि चावल कितना लेना है यह आप समझे कि जितनी सबजी ली है ना उतना च चावल यानि कि कच्चा होगा तो आधा किलो से थोड़ा जाता चे सो ग्राम के पास आसपास निजीए ठीक है वरना कई बार क्या होता हमेशा लोग बोलते हैं हमारे बिर्यानी में चावल ही चावल हो गए और सबजियां तो दिखी रही है चावल इसमें डाल लेते हैं चलिए तो हम फाइनल स्टेजिस पर आगे हैं विर्यानी के चावल जब उबन उबल के आपको गुलाए कि मैं तयार हूँ चेक कर लीजिए तो हम चेक कर लेते हैं यहां पर देखिए मैं आपको चावल दिखाता हूं दाने देखिए कितने लंबे विल्कुल बढ़िया ठी और फ्रेस करके देखिए यह प्रेस नहीं हो रहे तो थोड़ी देर मैं पकाऊँगा तोट रहें बीचे प्रेस नहीं हो रहें थोड़ी देर और पकाएंगे तब तट त्ट त्यारी कर लेते यह जो पॉत है इसको पास में ले आते हैं कुझ samma दनिया अच्छा यह केवडा है इसकी अज हो इसकी तैयार है केवडा को आई यह केवडा के नुट से už केवडा करबो और सामने केसर यह लिगो केसर का पाणी तयार कर लेथे हैं और यह रोज वाटर थोड़ा सा केवड़ा केवड़ा ज्यादा नहीं डालते केवड़ा के मातरा पता कहां ज्यादा यूज होती लखनाओं में और आपको बतामों यह कलकत्ता में यह लिजिए आप यह चावल बिल्कुल बढ़िया नाव वड़ा मोड़ो दूँ इस हम तयारी करेंगे परत लगाने के यह लिए वेट बिल्यानी है इसलिए पानी मैं ज्यादा नहीं डालूँगा अब तारी करम शुरू उदीना अब धनिया अब इलाइची पाउडर यह स्प्रिंक्ल कर लें हाथों से डालेंगे तो बहतर है क्यूंकि स्प्रिंक्ल कर पाएंगे तो यह गरम मसाला ठीक है जी केसर का पानी ठीक है यह आप डालें घी डालें यहां पर ब्राउन अनियन पुड़ा सा बीच में डालें तब यह आपको मजा आएगा ब्रिस्ता यह जो चावल है इसको पूरा स्ट्रेंड कर लेंगे और डाल देंगे यह चावल काफी सारा है कर लें और बाकी सारी समगरी डाल लें अब कुदिना दनिया की जरुरतनी इस वक्त थोड़ा सा गरम मसाला ठीक है यह समझें लास्ट में जो गरम मसाला डालना एक टीश्पून आपने स्पिंकल करना और आधा टीश्पून इलाइची पाउडर यह यह कंबाइन करके पूरा डालना है और सैफरन जो है लगभग आधा ग्राम लिया है यह लिए यह डालें और खी कम से कम दो से पीन टेबल स्पूर्ण और यह जो थोड़ा पचा हुआ है धकन की तयारी वाह यह लिजिए अब इसको यह डाल कर लिया लगभग घर पर भी आप क्या करेंगे मीडियम फ्लेम पर रखेंगे दस बारा मिनिट तक लगभग बारा मिनिट तक उसके बाद तवे पर रख दीजिए तीं-चार मिनिट बिर्यानी इस रेडी कि स्वाद उतना ही आएगा इथे जो जब भी आप बनाएंगे लेकिन पहले दम लगाते हैं यहां हमारा दम लग गया भी देख चड़ाएं बिर्यानी का आप मिस्चिंतों के चड़ाएं यह पंद्रा मिनिट तक बिर्यानी रखें यह बिल्कुल तयार हुआती 15 मिनिट मै वाह क्या बाच है कि यह लिजिए कि रियानी की खुश्बू देखिए वाह मजा आ गया खोलने के लिए चम्मच को हमेशा साइड से यहां से बीच से नहीं डाला आपने चावल तूटेंगे साइड से डालें और मिक्स करें यह देखिए वाह अब साइड से लें यह रही बिचानी अमारी बाई बिचानी अठने आप में एक संगीत है एक शुली एक निवाला अंदर जाता है क्यों सारे फ्लेवर बहर आते हैं और कितनी शारी चीचीजों को मिलाके आपको एक फ्लेवर देना होता है जिस फ्लेवर का नाम है वो यानी वो इसी मेरी एक्सपर्टीज है आज वो मैंने आपको बता दिए घर पर बनाईए जाए आहां जानी वो इस्याभ राट वो मैंने आपको बता दिए एक्सिए जानी प्लाट में भाट राट राट इसी मेरी एक्सीक अेड़ा बता दिए एक्सपर्टीज ज़का राट प्सक्तिछ अियाए आए गून पर बता दिए लाट झाल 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 झाल